जहनक के जाने के बाद अर्शी से क्यूं तोड़ी सगाई विपाशा तनुजा के उड़े होश बड़ी मा अपूदी ने किया सपोर्ट तो दोस्तों हम जानते हैं कि अब जहनक वापस जा चुकी है जी हाँ वो निकल गई है श्री नगर जाने के लिए अनिरुद के कहने पर ही अब वो एक्जामस देने वाली है और शायद वो कभी वापस नहीं आएगी वो कोलकता तो क्या मुंबई भी वापस नहीं आने वाली ऐसा उसने अपने मन में ठान लिया है इधर अनिरुद काफी जादा परेशान है क्योंकि वो जानते है कि अब वो जहनक को कभी मिल नहीं पाएंगे लेकिन उन्होंने वादा भी किया है कि वो हमेशा सपोर्ट करने के लिए उनके साथ खड़े रहेंगे तो दोस्तो छोटान भी साथ में थे जब अनिरुद ने जहनक को ड्रॉप किया था उसे स्टेशन पर तो दोस्तो अब वापस आने के बाद घरवाले मौजूद है और अरशी ने देख ली है अनिरुद के हाथ में एक रिंग तो इन बातों से अब ऐसी कौनसी बात हो जाती है कि अनिरुद ने शादी तोड़ने तक की बात कर ली है तो ये हम जानेंगे बस आपको हमारे साथ जुड़े रहना है हमारे इस ही चैनल पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबाईए ताकि हर नई एक्स्क्लिजिव अपडेट सबसे पहले आप तक पहुचे तो दोस्तों अनिरुद पहले ही काफी परेशान है बहुत जादा इमोशनल है और ऐसी हालत में वो वापस आते है घर और घर आकर देखते है तो घरवालों के साथ साथ अर्शी भी मौजूद है और वो वेट कर रही थी अनिरुद का क्यूंकि उसे मिलना था अनिरुद से और इसी के साथ साथ अब उसने देख लिया है अनिरुद के हाथ में एक नई अंगुठी जी हाँ काफी महेंगी अंगुठी है और जब अर्शी ये देख लेती है तो पूछती है कि आखिर ये अंगुठी कहां से मिली है और तुम इसे क्यूं पहन करो वैसे तो अनिरुद ने जवाब नहीं दिया था कि ये जनक से उन्हें मिली है लेकिन फिर भी अर्शी को पता चल जात है कि अंगुठी जनक को ही जनक नहीं दी है क्योंकि अर्शी को जनक ने भी एक अंगुठी दी थी और अर्शी ने अब कहा है अनिरुद को कि ये अंगुठी वो उतार दे लेकिन जैसा कि हम जानते है कि अनिरुद ने वादा किया है कि वो ये अंगुठी कभी नहीं उतार तो इसलिए अब अनिरुद ने भी मना कर दिया है कि तुम्हें अगर मुझे पर ट्रस्ट ही नहीं है तो फिर क्या फाइदा है इस रिष्टे का जी हाँ दोस्तों और अर्शी ने भी काफी कुछ बोला है जहनक के कैरेक्टर के बारे में जो बात अनिरुद सुन ही नहीं सकते वो बात कह दी है अर्शी ने और इसी के साथ साथ अब अनिरुद को काफी जादा घुसा आ गया है और उन्होंने ये कहा है अर्शी को कि अगर तुम्हें मुझे पर ट्रस्ट ही नहीं है तो इस रिष्टे को आगे बढ़ा कर क्या फाइदा है ये बाते अब सुन रही है त बड़ी मा और अपुदी का क्योंकि वो तो पहले से ही जनक को चाहते है और वो यही चाहते थे कि जनक इस घर का हिस्सा बन कर रहे तो दोस्तों अब जब तनुजा और बिपाशा को ये बात पता चलेगी तो आखिर और क्या-क्या ड्रामा होने वाला है ये हम आपको चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबाईए इस वीडियो को भी लाइक कीजिए और जादा से जादा शेयर कीजिए